दोस्तों कोई भी मकान बनाते हैं तो हम उसमें अपने बहुत पैसा लगा देते हैं और हम सुचते हैं कि हमारा मकान अच्छे से बन के तयार हो जाए लेकिन दोस्तों यहां कुछ आपको जरूरी जानकारी नहीं होने के वज़ा से जो हमारे सर्ट्रिंग वाले मिस्तिरी होते हैं या फिर हमारे पास कोई टेक्निकल नौलेज नहीं होता है तो हम उसमें बहुत सारी इंपोर्टेंट चीजे जो है उन नहीं जानते हैं तो हम ओ चीज ध्यान नहीं देते हैं अपने साइट पे नहीं चेक करते हैं और दोस्तों उसी शोटी शोटी गलतियों से मान लिजे आपका कई बार होता क्या है कि छत में करयक आ जाता है च्छत ऊपर नीचे यानि अंडू चेक कर लेनी है सबसे पहला मैं आपको यहां जो दिखा रहा हूं आप जब भी अपना पीलर यानि जो आप कॉलम खड़े करते हैं तो आप जो भी कॉलम का इलाइमेंट आप नीचे यहां देख रहा है कॉलम वहां नौवारा को बनाए गया है लेकिन वहां जब आप ऊपर जा रहा है जैसे जैसे यहां तीन पार्ट में कॉलम को ढला गया है आप यहां देख सकते हैं तो नीचे का आप सेप देख रहा है और उपर जो कॉलम जा रहा है और यहां से पतला होते गया है यहां जितने भी फिर उपर जाके आप देख सकते हैं और पतला हो गया है तो य वहां हमें सियर की जो हम अगर एक पार्ट ढलाई करते हैं तो फिर हमें उसमें कुछ रॉफ सर्फेस करके या थोड़ा सा गड़ा छोड़ देना चाहिए ताकि हम दुबारे से उस कॉलम को ढाले तो उसमें हमारा कॉलम अच्छे से एंक्रिंग कर ले यानि कि बॉंडिंग ब प्रॉपर डिस्टिब्यूट नहीं करेगा और कोई भी आपका फोर्स पड़ेगा और्थविक आजाएगा या जमीन के सेटलमेंट होगी तो वहां से कॉलम तूटने का चांस बनता है दूसरी सबसे बड़ी मिश्टेक हमारे सट्रिंग लगाते टाइम में की जाती है कि ज निए जैसा आप देखते हैं कि उसके नीचे घंक संबड़ा दिया जाता है और फीर तंब टाइट किया जाता है बहुत केसमें ऐसे देखा जाता है कि वहां से बल्ली जूलती रहती है तो जब भी आप कास्टिंग क क्रें से जलाई करने पहले आपको सारी बल्ली चेक कर लेनी है कि एकदम टाइट फिक्स है कि नहीं और कोसिस यह करें कि जितनी आपकी हाइट की यहां पे बल्ली लगानी है यानि 6 तक 10 फिटका है 12 फिटका है तो आपको एक ही पीस में वह बल्ली पूरा नीचे तक फिक्स होग जाए जैसे यहां पर बड़ा ढालते हैं उस पर सरीय बांते हैं फिर उस पर रोडी डालते हैं यानि ढलाई करते हैं लोग उस पर आते जाते हैं मसीन चलती है तो उस पर बहुत लोड़ पढ़ता है तो लोड़ पढ़ने को जैसे वहां से बल्ली टूट सकती है आपका इंट या फिर प्लैं आने लगता है जैसे आप देखें होंगे आपके कुछ दिन बाद भी च्छत में चोटे-चोटे आने लगते हैं उसके बाद होता है कि वहां पर अंडूलेशन भी होता है यानि च्छत आपका ऊपर नीचे हो सकता है एक बरावर च्छत निकल के नहीं आता है तो दोस्तों इतनी में आपकी हाइट है एक ही बल्ली में आपको उपर से नीचे तक उसको एकदम मजबूती से लगाया जाए और उसको डहलाई से पहले जरूर एक बार दोबर चेक कर लेनी चाहिए